हेलो एवरीवन, मैं हूं डॉक्टर वरुण शर्मा और आप देख रहे हैं आस्क Health Guru. आज मैं बात करने वाला हूं इस वीडियो में पुरुषों की ऐसी गंभीर समस्या के बारे में जिससे कभी ना कभी अपनी लाइफ में एक मेल पुरुष यानी कि आदमी ज़रूर परेशान रहा होगा, ज़रूर उसने इस समस्या का सामना किया होगा, और वो है nightfall की समस्या, जिसको wet dreams भी कहते हैं, यानी कि स्वप्न दोष। तो अगर आप जानना चाहते हैं कि स्वप्न दोष क्या है, क्या कारण होता है इसके होने का, और कब ये एक बीमारी का रूप ले लेता है, और इसका क्या उचित आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट अवेलेबल है, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन दबा दीजिए ताकि आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलते रहे। तो चलिए फटाफट से वीडियो शुरू करते हैं। तो आइए सबसे पहले बात करते हैं कि nightfall होता क्या है। जब कभी भी आप सो रहे हैं, चाहे दिन में सो रहे हो या रात में, आपको सेक्सुअल ड्रीम्स आते हैं या फिर आप उल्टे सो रहे हैं, उससे फ्रिक्शन होता है आपके प्राइवेट पार्ट्स में, उसकी वजह से, या आपको यूरिन आ रहा है और नींद की वजह से आप यूरिन नहीं कर पा रहे हैं, तो उसकी वजह से भी वहाँ पे जो है ब्लड सर्कुलेशन इंक्रीज हो जाता है। और इन कारणों की वजह से या और अन्य किसी कारण की वजह से आपको जो है सीमेन आपका निकल जाता है, इजैकुलेशन हो जाता है, यानी कि वीर्य बाहर आ जाता है। इसको nightfall कहते हैं। और यही nightfall अगर एक महीने में एक बार या महीने में दो से तीन बार हो रहा है तो ये नॉर्मल है, इसमें घबराने की कोई बात नहीं है, ये बिल्कुल नॉर्मल होता है। पर अगर यही आपको हफ्ते में दो से तीन बार nightfall हो रहा है या फिर रोज़ लगातार बार-बार आपको nightfall होता है, तो ये घबराने की बात है और आगे चल के गंभीर समस्या भी बन सकती है। और जनरली nightfall होने के बाद, स्वप्न दोष होने के बाद एक आदमी में, पुरुष में एक गिल्टी की फीलिंग आती है, यानी कि एक आत्मगिलानी की फीलिंग आती है। और यही गिल्टी आपको हफ्ते में रोज़ होने लगे, बार-बार होने लगे, लगातार होने लगे, तो इससे आगे चल के आपको डिप्रेशन, एंग्जाइटी और स्ट्रेस जैसी समस्या भी आ सकती है, जिससे कि लो सेल्फ कॉन्फिडेंस और पुरुष का, एक आदमी का कॉन्फिडेंस बिल्कुल शैटर्ड हो सकता है, गिर सकता है। तो इसके ट्रीटमेंट की रिक्वायरमेंट इस स्टेज में ज़रूर हो जाती है। आइए फटाफट से बात करते हैं किन कारणों की वजह से, किन रीजंस की वजह से स्वप्न दोष होता है। तो जनरली यंगस्टर्स, यानी कि जो जवान यंग पर्सन होते हैं, आदमी होते हैं, उनमें ये देखा गया है, पर हर एज वर्ग में ये मिलता है, पर जनरली यंगस्टर्स में ज़्यादा पाया जाता है। और अगर आपको जो है सेक्सुअल प्लेजर, सेक्सुअल आपके जो एक्टिविटीज़ हैं वो कम है, उसकी वजह से भी ये हो सकती है। या फिर आप बहुत ज़्यादा मेंस्ट्रुबेट करते हैं या बहुत कम मेंस्ट्रुबेशन आप कर रहे हैं, उसकी वजह से भी आपको स्वप्न दोष हो सकता है।
और अगर आप बहुत ज़्यादा पॉर्न मूवीज़ देखते हैं, बहुत ज़्यादा सेक्सुअल एक्टिव मूवीज़ देखते हैं, तो उनकी वजह से भी ये हो सकता है। और आयुर्वेद में इसका स्पष्ट रीजन बताया है कि अपान वायु की दुष्टि की वजह से होती है। अपान वायु यानी कि वात दोष की दुष्टि की वजह से ये होती है। और जनरली धातु क्षय की वजह से भी हो सकती है। हमारे शरीर में सात धातुएं होती है, रस, रक्त, मांस, मेद, अस्थि, मज्जा और शुक्र। तो धातु क्षय की वजह से भी ये हो सकती है। और जो शुक्र धातु है उसमें दुष्टि की वजह से भी ये देखा गया है। तो हमें जो ट्रीटमेंट करना है वो धातु शोधन का ट्रीटमेंट करना है और वात दोष को रिड्यूस करने का, वात दोष की जो दुष्टि है उसको भी रिड्यूस करने का ट्रीटमेंट हमें करना है। ट्रीटमेंट बताने से पहले कुछ विशेष टिप्स हैं जिनका आपको ध्यान रखना है। नंबर वन टिप, रात में मिर्च मसालेदार खाना बिल्कुल अवॉइड करें। लहसुन, अदरक और प्याज से बना खाना भी अवॉइड करें या कम कर दें। दूसरा, रात में आप खाना जो है आठ बजे से पहले ही अपना खाना खत्म कर लें। तीसरा पॉइंट, रात में पानी कम पीजिए और सोने से पहले यूरिन जरूर कीजिए, पेशाब जरूर कीजिए। चौथा पॉइंट, पॉर्न मूवीज में ज़्यादा इंडल्ज मत होइए, इनको कम कर दीजिए, बिल्कुल बंद कर दीजिए। और पांचवा पॉइंट, योगा, एक्सरसाइज और मेडिटेशन पे विशेष रूप से ध्यान दीजिए। प्राणायाम जरूर कीजिए, मेडिटेशन कीजिए और कीगल एक्सरसाइज भी आप विशेष रूप से फॉलो कीजिए। तो चलिए फटाफट से ट्रीटमेंट की बात करते हैं। ट्रीटमेंट जब भी लें आप डॉक्टर की सलाह से लें, आयुर्वेदिक डॉक्टर की सलाह के बिना ट्रीटमेंट बिल्कुल ना लें। ट्रीटमेंट हमारा मेन फोकस रहेगा सबसे पहले वात अनुलोमन यानी कि वात दोष का शमन करना। और वात दोष के शमन के लिए सबसे बेस्ट होता है घी और तेल। तो डेली गाय के घी का आप सेवन कीजिए भरपूर मात्रा में। और उससे भी जो अच्छा है वो है हींग। हींग और जीरा अपनी डाइट में जरूर ऐड कीजिए। और अब बात करते हैं धातु शोधन की, यानी कि शुक्र धातु के शोधन की। शुक्र धातु के शोधन के लिए सबसे बेस्ट होती है, सर्वोत्तम होती है चंद्रप्रभा वटी और आरोग्यवर्धिनी वटी। तो दो दो गोली चंद्रप्रभा वटी की और दो दो गोली आरोग्यवर्धिनी की सुबह शाम, दो गोली सुबह दो गोली शाम को, दोनों की गर्म पानी के साथ आप लीजिए खाना खाने के बाद। अब हम बात करते हैं धातु पुष्टि के लिए और शुक्र के स्तंभन के लिए। तो आपको जो फॉर्मूला बताने वाला हूं वो आप नोट कर सकते हैं। आपको लेना है शतावरी चूर्ण, हरितकी का चूर्ण यानी कि हरड़ का चूर्ण, अश्वगंधा चूर्ण, ब्राह्मी का चूर्ण और जाति फल का चूर्ण। ये सारे चूर्ण आपको 50-50 ग्राम लेने हैं, इक्वल अमाउंट में मिला लीजिए। उसमें आपको गिलोय सत्व डालना है 250 एम जी, वंग भस्म डालनी है 125 एम जी और आपको इसमें डालनी है प्रवाल पिष्टी 250 एम जी।
ये सारा मिक्सचर आप एक साथ मिक्स कर लीजिए, मिला लीजिए और इसकी आधी चम्मच सुबह, दोपहर और शाम को आपको लेनी है दूध के साथ। ये सारा का सारा ट्रीटमेंट और जितनी भी टिप्स मैंने आपको बताई हैं और एक्सरसाइज और योगा, वो आप एक महीने डेढ़ महीने तक फॉलो कीजिए, आपको डेफिनेटली रिजल्ट मिलेगा। वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। आप हमको फेसबुक, इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए and thanks for watching my video.